आज की क्लास में हम kinds of feathers in pigeon पढ़ेंगे। पिजन में कितने प्रकार के फेदर्स पाए जाते हैं? फेदर्स के फॉर्म, फंक्शन और लोकेशन के आधार पर कई प्रकार के फेदर्स होते हैं, जहाँ वो किस शेप क्या है फेदर्स का, क्या उनका फंक्शन है, बॉडी पर किस जगह वो लगे हुए हैं, उसके आधार पर देखें तो कई प्रकार के फेदर्स होते हैं। परंतु पिजन में सिर्फ क्विल्स, कोवर्ट्स, काउंटर्स, फाइलोप्लूम्स और डाउन फेदर्स ही पाए जाते हैं। पहले हम इसमें क्विल्स देखेंगे। क्विल्स को हम फ्लाइट फेदर्स के नाम से भी जानते हैं। जो टिपिकल फ्लाइट फेदर ये क्विल होता है उसमें एक स्ट्रॉन्ग शेफ्ट होती है और इनमें बार्ब्स और बार्ब्यूल्स भी पाए जाते हैं और बार्ब्यूल्स में इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट होता है। क्विल्स या फ्लाइट फेदर्स को दो में बांट सकते हैं। एक होता है remiges, remiges and rectrices. Remiges and rectrices दो में हम बांट सकते हैं। रेमिजेस को हम जो होते हैं, रेमिजेस जो होती हैं वो फ्लाइट दो होते हैं रेमिजेस, एक तो विंग्स पर लगे हुए होते हैं और जो रेमिजेस ऑफ द विंग्स कहते हैं, और दूसरे जो होते हैं वो होते हैं रेक्ट्राइसिस जो टेल पर लगे होते हैं। जो फेदर्स विंग्स के होते हैं उनको रैमेजेस कहते हैं, विंग्स पर लगे होते हैं, और जो टेल पर लगे हुए होते हैं उनको रेक्ट्राइसिस कहते हैं, जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं। रेमिजेस जो होते हैं, विंग्स की रैमेजेस जो होती हैं उनको पिनियॉन्स भी कहते हैं या विंग क्विल्स के नाम से भी इनको जाना जाता है। और पिजन में 23 रैमेजेस होती हैं। 23 ये रैमेजेस इसमें पिजन में पाई जाती हैं, जिसमें 11 जो होती हैं प्राइमरी रैमेजेस होती हैं, या इनको मैनुअल भी हम कहते हैं। और इन 11 प्राइमरीज में हम देखें तो चार जो होती हैं वो डिजिट्स पर लगे हुई होती हैं और इन्हें डिजिटल्स कहते हैं। इनमें से दो जो होती हैं उन्हें प्री डिजिटल्स कहते हैं जो कि फैलिंग्स के डिस्टल फैलिंग्स पर लगी हुई होती हैं। दो जो होती हैं, उन्हें मिड डिजिटल्स कहते हैं, जो प्रॉक्सिमल फैलिंग्स पे लगी होती हैं, सेकंड डिजिट की प्रॉक्सिमल फैलिंग्स पर ये लगी हुई होती हैं। बाकी के जो सेवन होते हैं, ये चार से लेकर ग्यारह तक, इन ये जो होते हैं, ये मेटाकार्पल्स पर लगे हुए होते हैं और इसमें एक और इंक्लूडेड होती है इन सेवन में, जो जिसे कहते हैं एट डिजिटल और ये एट डिजिटल अटैच्ड रहती है सेकंड फैलिंग्स से। तो सेवन जो हैं, वो मेटाकार्पल्स पे लगी हुई हैं और चार जो हैं, वो फैलिंग्स पे लगी होते हैं, जिसमें दो प्री डिजिटल्स दो मिड डिजिटल्स और सेवन मेटाकार्पल्स पे इंक्लूडिंग वन एट डिजिटल तो ये इलेवन प्राइमरीज हैं या मैनुअल्स हैं। इसके बाद बाकी के जो बारह होते हैं, उन्हें सेकेंडरी रेमेजेस कहते हैं और या इनको क्यूबिटल्स भी कहा जाता है। और ये जो होते हैं क्यूबिटल्स जो होते हैं, ये फोर आर्म की जो अल्ना बोन होती है, उस पर ये लगे हुए रहते हैं। इसके अलावा जो इसका पोलिक्स या थंब होता है, उससे एक टफ्ट ऑफ़ फेदर निकलती है, जिसे एलास्परिया या बास्टर्ड विंग के नाम से भी जाना जाता है। सेकंड इसमें है रेक्ट्राइसिस। रेक्ट्राइसिस या टेल फेदर्स। पिजन में ट्वेल्व रेक्ट्राइसिस होती हैं, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। ट्वेल्व रेक्ट्राइसिस हैं और सेमी सर्कल में ये अरेंज्ड हैं, फ़ैन लाइक मैनर में अरेंज्ड होते हैं सेमी सर्कल में। और इनमें आप देख सकते हैं दोनों हाफ्स जो होती हैं ये लगभग वेन की बराबर होती हैं। और रेक्ट्राइसिस जो होते हैं बर्ड को आ, के लिए एक ब्रेक का काम करते हैं और फ्लाइट के दौरान ये स्टीयरिंग का भी काम करते हैं। फिर इसके बाद इसमें हम देखें सेकंड टाइप जो है क्विल्स के बाद ये हमने देखा रेमेजेस, रेक्ट्राइसिस और थर्ड होते हैं जो कोवर्ट्स होते हैं। तो विंग क्विल्स जो होती हैं, विंग क्विल्स के जो ऊपर और उसके बेसिस पर, विंग क्विल्स के ऊपर और उसके बेस पर, और इसी प्रकार से जो टेल क्विल्स होती हैं उसके ऊपर और उसके बेस पर ये टेल, ये कोवर्ट्स लगे होते हैं। तो जो विंग्स पर लगे होते हैं उन्हें विंग कोवर्ट्स कहते हैं, ऊपर और उसके नीचे, और जो टेल पे लगे होते हैं उन्हें टेल कोवर्ट्स कहते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, ये ऊपर लगे हुए हैं और ये नीचे लगे हुए हैं। तो लोअर टेल कोवर्ट्स हैं, अपर टेल कोवर्ट्स हैं, तो टेल पर ये लगे होते हैं। इनका कार्य क्या होता है इन कोवर्ट्स का, कि जो ये क्विल्स होती हैं, चाहे वो विंग क्विल्स हों चाहे वो टेल क्विल्स हों, इनमें जो गैप होता है, इंटरस्टिसेस होती है, उसको ये भरती हैं। ये एक के ऊपर एक है, तो इनका जो गैप होता है इनके बीच में, उसको ये फिल करती हैं और कंटिन्यूस एरिया बना देती हैं। और, और ये जो एरिया है इस प्रकार से ये जो जो इसका जो बॉयंसी होती है एयर की, उसको ये अपोज करती है। अब इसमें क्विल्स के बाद या फ्लाइट फेदर्स के बाद एक और फेदर्स इसके अंदर जो पाए जाते हैं, काउंटर फेदर्स। जैसे मैंने आपको पहले बताया, क्विल्स पहला है क्विल्स या फ्लाइट फेदर्स, और फ्लाइट फेदर्स में तीन है, रेमेजेस जो विंग्स पे लगी होती है, रेक्ट्राइसिस जो टेल पे लगी होती हैं, और थर्ड है कोवर्ट्स जो रेमेजेस और रेक्ट्राइसिस जो होती हैं उनके बेसिस के ऊपर और ऊपर और नीचे लगे होते हैं। तो ये है। सेकेंड टाइप का फेदर जो होता है काउंटर फेदर्स होते हैं, इनको पेन्नी भी कहते हैं, और ये जनरल बॉडी कवरिंग बनाते हैं एनिमल की, बर्ड की। और इनमें एक सेंट्रल एक्सिस ऑफ when होती है, वुली फेदर्स होते हैं, पुअरली डेवलप्ड। ये अगर आप देखें तो यहाँ पर आप देखें पुअरली डेवलप्ड इसके अंदर बार्ब्स एंड बार्ब्यूल्स जो होते हैं ये पुअरली डेवलप्ड इसके अंदर होते हैं, स्मॉल वूली फेदर्स होते हैं, और क्योंकि इनमें बार्ब्स बार्ब्यूल्स पुअरली डेवलप्ड होते हैं इसलिए बार्ब्स आसानी से सेपरेट हो सकते हैं। और काउंटर फेदर्स जो होते हैं बॉडी पे स्मूथ सरफेस बनाते हैं और फ्रिक्शनल फोर्स को रिड्यूस करते हैं, बॉडी को शेप देते हैं, ओवरलैपिंग करते हैं वेन्स पर, और कंडक्टिंग गुड इसमें कंडक्टिंग सरफेस पर लेयर बनाते हैं, हीट कंजर्विंग लेयर भी बनाते हैं बॉडी पर। फिर थर्ड टाइप के जो फेदर्स होते हैं उन्हें कहते हैं फाइलोप्लूम्स या हेयर फेदर्स या पिन फेदर्स। ये small delicate hair like feathers होते हैं, पर इनका फंक्शंस क्या है ये नहीं पता। बॉडी पर दूर दूर ये बिखरे हुए ये मिलते हैं पिजन में। और फाइलोप्लूम्स जो होती हैं, जैसा कि मैं आपको चित्र में दिखाती हूँ, तो फाइलोप्लूम्स जो हैं वो इस प्रकार की होती हैं। ये फाइलोप्लूम्स हैं, ये और फाइलोप्लूम्स में आप देख रहे हो शॉर्ट कैलामस होता है, लॉन्ग रैचेस होती है और रैचेस के एंड पर ये थोड़ी सी बार्ब्स होती हैं जिनमें वीक बार्ब्यूल्स होते हैं। तो ये स्पार्सली डिस्ट्रीब्यूटेड बॉडी पर रहती हैं। और यहाँ पर नेक्स्ट हम इसमें देखें फोर्थ टाइप का फेदर जो इसमें पाया जाता है पिजन में, वो होते हैं डाउन फेदर्स, या हम या हम उसको प्लूम्यूल्स भी कहते हैं। ये स्मॉल सॉफ्ट वुली फेदर्स होते हैं, पर ये काउंटर्स से थोड़े से डिफरेंट होते हैं। जैसे काउंटर फेदर्स भी स्मॉल वुली फेदर्स होते हैं, परंतु ये काउंटर्स से ये डाउन फेदर्स डिफरेंट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि इनमें रैचेस नहीं होती है। आप काउंटर्स में अगर आप देखेंगे तो ये काउंटर फेदर्स जो हैं, ये वाला है, ये काउंटर फेदर ये है, तो इसमें ये आप रैचेस देख सकते हैं। ये काउंटर फेदर्स हैं, इनमें रैचेस हैं, स्मॉल ये वुली फेदर्स होते हैं ये भी, परंतु इसमें जो जो ये डाउन फेदर्स होते हैं इनके अंदर क्या होता है, इनमें रैचेस नहीं है, शॉर्ट कैलेमस है और कैलेमस के जो टिप है उसमें से आप लंबे लंबे बार्ब्स देख सकते हैं, लॉन्ग बार्ब्स होते हैं, परंतु इनमें जो बार्ब्यूल्स होते हैं वो रूडिमेंट्री बार्ब्यूल्स इसके अंदर होते हैं। तो दोनों में ये डिफरेंस होता है कि काउंटर्स और जो डाउन फेदर्स होते हैं, तो फ्लफी टफ्ट होता है इन पे जो जो इसकी कैलेमस होती है उसके ऊपर, और रैचेस नहीं होता है। और इसमें जो होता है, क्योंकि इसमें बार बार्ब्यूल्स जो होते हैं वो पुअरली डेवलप्ड हैं, रूडिमेंट्री होते हैं, तो इनमें लॉकिंग मैकेनिज्म भी नहीं होता है। और ये आप देखेंगे जो न्यूली हैश्ड जो बच्चा होता है इसका इसका कबूतर का, तो उसके बॉडी पर ये इसकी कवरिंग होती है इस प्रकार के डाउन फेदर्स की, और ये इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं, और ये एडल्ट पिजन में नहीं पाए जाते हैं। तो आज हमने पिजन में डिफरेंट टाइप्स के फेदर्स पढ़े हैं। नेक्स्ट क्लास में हम दूसरी बर्ड्स में कौन से फेदर्स पाए जाते हैं वो देखेंगे और फेदर के यूजेस भी पढ़ेंगे।